सक्सेस की 98 में आप सभी को स्वागत है हेलो गाइज तो जल्दी से जूड़ जाए चनल के साथ ताकि मैं क्लास को सुरू कर दूँ तो जो जो नए जून है चनल के साथ चनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा और नोटिफिकेशन के बेल आइकन को जूड़ दो बाद जेगा है तो आप हमारे टेलिग्राम से जूड़ सकते हैं जो कि है सक्सेस स्पेस की 98 और जैसा कि आपको सबको पता ही है कि सारे पीडिएफ आपको मिल जाएंगे हमारे वेबसाइट पे जो कि है www.successk98.in और जो भी एक्चुक हैं और हमारा तो मानना है कि मोक्टिश आपको देना ही चीए एक्जाम से पहले एक बार तो आप मोक्टिश जा कर दे सकते हैं www.successk98.org पे तो चलिए क्लास से स्टार्ट करते हैं आज का हमारा पहला प्राशन है ए रहा आपके स्क्रीन पर इसका उतर दीजेगा निमलेखित में से किस से फूल का निर्मान होता है ए दीजेगा एंसर फटाफट ब्रायोफाइटा टेरी जोफाइटा जिम्नो स्पोय हैं जिम्नो स्पूर्म औडी एजियो स्पूर्म तो फटाफट उतर ज़ेके इसका और काफी आरहा है एंसर से यहां भी कि मिक्ससर सारह हैैं सर्थ चलिए कोई बात नहीं तो इससका जोफाइजेशर होगा ओंज्यो स्पॉर्म एंजञशपम एक तरह से फ्लावर इसका नामी है फ्लावर बॉर्निंग तो ए जिम्नोसम bipolar की तरह काम करता है, लेकिन जिम्नो में क्या होता है? कि लिप्स त्यार होते हैं, यहां पर क्या होता है? कि फ्लावर बेर करते हैं चलिए फूल का निर्मान होता है अगला प्रश्ण दूसरा प्रश्ण एरा आपके स्कीन पर इसका उतर देगा ऑक्सजीनित रक्त किसके माध्यम से हिर्दय से बाहर निकलता है ए महाधमनी बी फेफड़ा धमनी सी उर्दो महाशिरा और डी परिस्कोष्ट सर्वाँ वाजखन दरीगा फड़ावड उतर जेगा और बहुत बढ़े है यार काफी उतर सही आ रहे हैं आपे जी हां एकदम सही उतर था महाधमनी जो ऑक्सिजनेटेद द्रक्त होता है ओ हमार हिर्दय से होकर लेफ्ट वेंट्रिकल से होते हुए और उट्रा में आती है तो जीनों यहां पर एंसर दिया है ए उनका उत्तर इकदम सही था तीसरा प्रशना एरा आपके स्किन पर इसका उतर दिएगा कोवलेंट बॉन्ड को क्या कहा जाता है संसयोजक बॉन्ड को और क्या कहा जाता है ए आनविक बॉन्ड बी प्रोटोन बॉन्ड सी नाविक बॉन्ड या डी एलेक्ट्रोन बॉन्ड तो फटा-फट उत्तर दिएगा इसका भी कॉलेटन बॉंड का दूसरा नाम क्या है मॉलिकूलर बॉंड प्रोटॉन बॉंड नुक्लेस बॉंड और बहुत बॉलेट काफी उतर सही आ रहा है था जी हाँ मॉलिकूलर बॉंड आणविक बॉंड जिसको बोलते है है एकदम सही उतर है एक chemical bond है जो कि atom में electron के जोडों को प्रवाइद करते हैं चलिए अगला प्रश्ण चौध था एर आपके skin पर इसका उतर जेगा sulfur all chlorine में किस प्रकार का bond हो सकता है A. धुरूय संसयोजक B. पॉलियोनिक C. नॉन पॉलर कॉल्वेंट D. आयोनिक sulfur all chlorine में किस प्रकार का bond हो सकता है A. धुरूय संसयोजक B. पॉलियोनिक C. नॉन पॉलर D. आयोनिक और काफी आ रहे हैं आपके answer तो जी हाँ C जिनों ने याँ पे दिया है अधुरूय संसयोजक नॉन पॉलर कॉलेंट दैट इस अट एंसर Sorry, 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 Sorry इसका उतर मैंने गलत दे दिया तो आपकर देज़ेगा इसके लिए Polar Covalent होगा इसका उत्तर चुकी ये दोनों ही Non-Metal है और एक दूसरे के साथ काफी react करते हैं इसलिए ये Polar Covalent कहलाएंगे चलिए पांचवा प्रशन एर आपके स्किन पर इसका उतर दिजेगा क्या बताता है कि एक कंडेक्टर से निकलने वाली विदुधारा के बीच संभावित अंतर का अनुपात इस्थिर होता है बसरते कि इसकी भौतिक इस्थितिया जैसे की तापमान इस्थिर रहे आपके आप्शन्स हैं A. Lennox Law B. Hooks Law C. Ohms Law D. The Columbus Law तो फड़ा बतर जेगा इसका और काफी आ रहा है एंसर सही एकदम जी हां करेक्ट एंसर है A. Ohms Law बताता है कि एक कंडेक्टर से निकलने वाली विदुधारा की भी संभावित अंतर का अनुपात इस्थिर रहता है इसकी बहुतिक इस्थितियां जैसे की तापमान इस्थिर रहे तो ओम स्लॉइस दकरेट एंसर छटा प्रशन एर आपके स्किन पर इसका उतर दीजेगा नमले खितमे से कौन से धरपन कारों के हेड लाइट्स में उप्योग में लाया जाता है आपके options है A. अर्ध विर्ताकार, B. शंक वाकार, C. कॉन्वेक्स उत्तल या B. ड. कॉन्वेक्स उत्तल तो फटाफट उत्तल जाएगा इसका भी दरपनों का निस नमले खितमे से कौन सा दरपन कारों की हेल लाइट्स में उप्योग किया जाता है सेमी सर्कुलर, कॉनिकर, कॉन्वेक्स और कॉन्केव तो जी हाँ D. जिनों नहीं यहां उत्तर दिया है कॉन्केव डाइट इसका एंसर कारों के दरपनों में आउतल लेंस का आउतल दरपन का उप्योग किया जाता है कार्बनिक योगिक केवल किसमे घुलंचील होते हैं बताएगा इसका एंसर और ओर्गनिक कंपाउंट्स आर आउनली सॉल्यूबल इन ए धातू विलियन दी धुरुविय विलियन सी गयर्द धुरुविय विलियन या डी अधात्विय विलियन तो फटा फटतर जग इसका भी कार्बनिक योगिक केवल किसमे घुलंचील होते हैं तो चलिए मैक्सिमम जो होते हैं और्गनिक कंपाउंट जो होते हैं ओ इन सॉल्यूवल होते हैं जल में तो उस नाते ए हुए गयर्द धुरुविय विलियन नॉन पॉलर सॉल्वेंट हुए तो जिन्हों यहां पर एंसर दिया है सी उनका उत्तर इकदम सही था जिन्होंने गलत किया था प्रेश्ची कर लिजेगा अगले प्रेश्ची की तरह बढ़ते हैं मारा आज का आठवा प्रश्ण ए रहा आपके स्किन पर इसका उत्तर दिजेगा निम लिखित में से कौन एक फल नहीं है ध्यान से सो समझ के अंसर दिजेगा काफी इंपोर्टेंट प्रश्ण है और बनने का चांसिस बहुत ज़्यादा है इसका निम लिखित में से कौन एक फल नहीं है A. सेव B. खजूर C. अंगूर D. बैर तो फटा फड़ उत्तर जिगस कभी और काफी एंसर आ रहे है यहां पे बहुत बढ़िया यार बहुत ही बढ़िया तो जिनों नहीं यहां पे एंसर दिया है सेव उनका उत्तर एकदम सही है सेव जो है ओ साधार्टा जैसे कि हमारा वनिस्प्ति विज्ञान बोलता है कहा जाता है लेकिन सेव जो होता है ओ मांसल होता है जो कि थेलमस से बना होता है जो फूल नहीं आता ओवरी से नहीं बनता इसलिए सेव जो है ओ सच्चा फल नहीं कहलाता बोटानिकल साइंस के हिसाब से तो जिनों नहीं यहां पर एंसर दिया है उनका उत्तर इकदम सही थ तो ध्यान रखिएगा ओवरी जो की पाठ होता है फ्लावर का ओपकने के बाद जो फल होता है उसे ही फल कहा जाता है नवापरश्ण एरापरश्ण पर इसका उतर जेगा प्राकृतिक गैस में अधिकतर क्या सामिल होता है आपके ऑप्संस है ए मिथन बी ब्यूटन सी इतन य जी हां फॉल्स फूर्ट भी आप उसको बोल सकते हैं सर समझ नहीं आया ओवरी जो पाठ होता है फूल आप देखिएगा किसी भी पेड़ में जो होता है ना तो फल फूल फल बनने से पहले ओपूस्प बनता है और पूस्प जो होता है ओपक कर फल में परवर्तित हो जाता है जो मांसल काफी माहत्रा में मांसल होते हैं मांसल मतलब ज्यादा भाग उसका जो रहता है और गुधेदार होता है कि मतलब हो को फूल में नहीं गिनता है उसको फूमें गिनते मतर बिटल सब्चत करीट एंसर करीब सतर से नाइंटी परसेंट तक होता है मीथेन गैस चलिए अगला प्रशन दस्वा प्रशन एरा आपके स्किन पर इसका उतर दिएगा निमले खित में से क्या आईरन का एक सम्रिद्ध स्त्रोथ है तो फटा फट बताएगा इसका निमले खित में से क्या आईरन का एक सम्रिद्ध स्त्रोथ है गाजर, पालक, चावल या मटर पालक जो होता है उसमें बहुत भारी मात्रा में आईरन पाया याता है चलिए 11 प्रशन की तरह बढ़ता है हमारा आज का 11 प्रशन उससे पहले में बोलूँगा जो जो नए जोड़ है चैनल के साथ चैनल को सब्सकाइब कर लिजेगा और नोटिफिकेशन के बेल आइकन को लाइक जरूर कर दिजेगा और हो सके तो शेर करेगा थाकि उन भाई बंदों के पास में पहुंचे जिनके पास कोजिशन लेने की चमता नहीं है 11 प्रशन एरा आपके स्क्रीन पर इसका उत्तर दिजेगा क्रायोजिनिक्स भौतिकी की एक शाका है जो की निमलिखित में से किस्से संबंदित है आपके अप्संस है ए बहुत उच्छ तापमान बी बहुत कम तापमान सी बहुत छोटी क्रिश्टल की विद्धी या डी बहुत बड़े क्रिश्टल का विकाश तो उत्तर दिजेगा इसका कोई बात नहीं सौरी मत बोलिए आप बस जूड़ेगा टाइम से इसलिए मैं बार बार बहुता हूं कि टाइम देखकर ठीक साड़े दस बेश चेन के साथ जूड़ जाये करिए ताकि आपको नोटिफिकरिस्टल का वेठी ना करना पड़े था उत्तर नहीं गलत किया ठीक कर लिजेगा बार हुपर के एक मारा आज का बार फो पड़ा कराये हुआ प्रस्ण Deuterium Oxide तो फटाफट बताएगा इसका एंसर चले बहुत बढ़िया तो काफी आ रहा है आपे जी हां एंसर एक्दम करेट एंसर आया Deuterium Oxide D2O जिसको हम सौट में बोलते हैं D2O जिन्हों नहीं आया एंसर दिया है C Deuterium Oxide उनका उत्तर एक्दम सही है जिसे हम भारी पानिक के नाम से भी जानते हैं तेरवा प्रशन एरा आपके स्किन पर इसका उतर दीजेगा मानो तवचा में कितनी परते होती हैं How many layers does human skin have आपके options है A 5 B 7 C 11 या D 3 तो फड़ा फड़ बताएगा इसका मानो तवचा में कितने प्रकार की परते होती हैं How many layers does human skin have और काफी आराएंसर मिक्स यहां पर लेकिन जीहां D 3 जिन्होंने दिया है answer उनका उत्तर एकदम सही था जिन्होंने गलत किया था प्लीज ठीक कर लिजेगा और ओ तीन है Epidermis, B Dermis और 3 Hypodermis चौदवा प्लाशन एर आपके स्क्रीन पर आपका उत्तर दिजेगा अच्छे से पढ़कर A. धातू की सुधता निर्धारित करने के लिए कौन सी विधी लागू की जा सकती है Which method can be applied to determine the purity of a metal आपके options है A. बॉल सिद्धान्थ, बॉल स्लो, B. अर्कमेडिस सिद्धान्थ, आर्कमेडिस प्रिंस्पल, C. न्यूटन्स लो, न्यूटन का सिद्धान्थ, या D. पास्कल्स लो, पास्कल्स का कानून तो फटा-फट उत्तर जेग इसका भी धातु की सुधता निर्धारन किस के दारा, किस विधी के द्वारा किया जा सकता है बॉल्स लो, आर्कमेडिस प्रिंस्पल, न्यूटन्स लो और पास्कल्स लो तो काफी आरेस में बहुत बढ़िया तो जी हाँ B. आर्कमेडिस लो is the correct answer आर्कमेडिस प्रिंसपल के हिसाब से किसी विधातों की सुधता का निर्धारन किया जा सकता है पंदरवा प्रश्न एर आपके स्क्रीन पर इसका उत्तर दीजेगा अब अमीनो एसीड है क्या A. कार्बोहाइडरेट के बिल्डिंग ब्लोक B. नुकलिक एसीड के बिल्डिंग ब्लोक C. लिपिट के बिल्डिंग ब्लोक या D. प्रोटीन के बिल्डिंग ब्लोक तो फड़ा फड़ उत्तर जेगा इसका भी अमेनो एसीड आ बिल्डिंग ब्लोक औफ कार्बोहाइडरेट Building Blocks of Nucleic Acid Building Blocks of Lipids D Building Blocks of Protein और बहुत बढ़िया बहुत ही बढ़िया तो काफी answers भारी मात्रा में answers से आए यहां पर आए Building Blocks of Protein जी हाँ जो की हमारे सरीर के muscles को गेन करने में सहायक होती है बहुत बढ़िया अगला प्रशन सोलवा प्रशन ए रहाप के skin पर इसका उतर दिजेगा Dialysis दोस्पून गुर्दे वाले लोगों के लिए उप्योग किया जाता है इसमें किस प्रकार की प्रक्रिया सम्मिलित है आपके options है A. Absorbents सोखन B. Osmosis C. Electrophoresis D. Prashar Diffusion तो फड़ा फड़ उतर जेगा इसका भी Dialysis दोस्पून गुर्दे वाले लोगों के लिए मत्तब Dialysis जो होता है reflective kidney के लिए O. किस प्रकार की प्रक्रिया में साम्मिल है निमलिक्षित में से सोखना Asmus Electrophoresis और प्रशार तो काफी यहां में मिक्स एंसर आ रहे है तो G. जिन्होंने यहां एंसर दिया है B. Osmosis Osmosis ओ प्रक्रिया है जो की Dialysis के समय काम करती है जिन्होंने यहां प्रशार दिया B. उनका उतर इकदम सही था जिन्होंने गलत किया था Monocode में अंतर पहचानने में शहायता करती है आपके options है A. परागन B. Venetion C. Varnetion या D. पुस्पदल विन्यास तो फड़ावड उतर जिये इसका भी और काफी मात्रा में आ रहे हैं एंसर चलिए तो बहुत बढ़िया तो जिन्होंने यहां पर एंसर दिया है B. Venetion Venetion जो प्रक्रिया होती है जो पत्तियों में नसे जो दिखती है O. उनको बोलते हैं उस प्रक्रिया को Venetion तो Venetion के द्वारा High Coat और Monocode में अंतर पहचानने में सहायता होती है तो जिन्होंने यहां पर एंसर दिया है B. उनका उत्तर रिदम सही था जिन्होंने गलत की आता प्रिष्टी कर लिजेगा 18 प्रशन के तरह बढ़ते हमारा आज का 18 प्रशन A. आपके स्किन पर इसका उत्तर दिजेगा तो फड़ा फड़ उत्तर जेगा इसका भी Which of the following elements has the lowest melting point helium, potassium, tungsten और sulphur तो काफी आ रहे हैं अंसर यहां भी तो जी हां A. helium is the correct answer दिये हुए options में helium का गलनाख बिंदू सबसे कम है आपके स्किन पर इसका उत्तर दिजेगा नमले कितमे से किसकी प्रमाणु संख्या फास्फोरस की प्रमाणु संख्या से अधिक है तो आपके options है A. aluminum, B. silicon, C. chlorine या D. magnesium तो सबसे पहले फास्फोरस का जो है ओ कितना है ओ है 15 atomic number तो नमले कितमे से किसका atomic number ज्यादा है तो फटा फटा उते जिएगा इसका और काफी answers आ रहे हैं आभी चले बहुत बढ़िया तो जी हाँ C. chlorine is the correct answer. chlorine का atomic number है 17 जिसके वज़े से A. phosphorus से ज्यादा हो जाता है बाकी का तो aluminum का 13 silicon का 14 और magnesium का 12 तो बार बार मैं बोल रहा हूं और बोलता हूं कि कोशिश करिएगा कि आप जितने भी elements हैं उनके संकेतिक नाम मतलब symbols और उनका प्रमाणविक number atomic number आप याद कर लें तो बहुत बढ़िया होगा क्योंकि इनसे प्रश्न बन रहे हैं और बनते हैं 200 प्रश्न एरा आपके स्किन पर इसका उतर दिजेगा किस प्रकार का रोग जनक जल जनित रोग Hepatitis A का कार्ण बनता है आपके options हैं ए परसाइटिक परजिवी बी वाइरल या फुट्वा या दी बैक्टरियल तो फटाफट बताएगा इसका एंसर निमली खित में से कौन सा प्रकार जल जनित रोग Hepatitis A का कारण बनता है परसिटिक वाइरल प्रोट्वा और बैक्टरियल तो काफी यहां भी मिक्स अंसर आ रहे हैं तो Hepatitis A जो है A बीमारी है वाइरल जो की water burn या food burn के चलते जल जनित या खादे जनित रोग के चलते होता है खाने या पानी में वाइरस होने के वज़ा से A बीमारी हो जाती है तो जिन्हों यहां एंसर दिया है B उनका उत्तर इदम सही था जिन्होंने गलत किया था प्रिष्ठी कर दिजेगा अगले प्रशन की तरह बढ़ता है हमारा आज का 21 प्रशन ए रहा आपके स्किन पर उत्तर दिजेगा निमलिखित में से क्या एक प्राकृतिक विद्धुद घटना है जो की आकास में लाल या हरे रंग के प्रेकास के प्रशार्गों की उपस्थिति के कारण होती है विशेशकर उत्तरी या दशनीय चुमबकिया ध्रुग के पास आपके आप्शन से ए एकॉलिस बी अलाक्रस सी अलबोपिक्टर्स या डी और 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 तो फड़ा फड़ उत्तर दिजेगा इसका भी विशेशकर प्रशन से लाल और अहर ना के प्रशारक उपस्थिति की कारण होती है अगला प्रशन बाइस्वा प्रशन एर आपके स्किन पर इसका उत्तर दिजेगा प्रथ्वी की भूपट्टी में मुख्यत निमनेख्यत पर से क्या है कि ए बॉक्साइट बी मेगनीज सी सीलिका या डी आईरन तो फटा फटा एंसर दिजेगा इसका अर्थ क्रॉस्ट में ली कंटेंस ए बॉक्साइट बी मेगनीज सी सीलिका या डी आईरन तो काफी यहां मिक्स अंसर आ रहा है तो जी हां जिनों ने यहां पर एंसर दिया है सी सीलिका डैट इस दा करें एंसर सीलिका जो है उसकी मात्रा मोर देन 90 परशेंट होती है अर्थ क्रस्ट में प्रत्वी की भूपट्टी में जो की ऑक्सीजन के साथ सबसे ज्यादा मिलने वाला तत्व है चलिए अगले प्रेश्ट में बढ़ता हैं तेई स्वाप रशने एर आपके स्किन पर इसका उतर दिजेगा लेजर का अविसकार किस ने किया आपके ऑप्संस हैं A. William Fraze Green B. Arthur Fry C. Gordon Good या D. Otto One Uric तो फटा फट उत्तर जिए इसका भी वू इन्वेंटेट लेजर विलियम फ्रिस ग्रीन और्थर फ्राई गॉर्डन गूल्ड या अटो वन यूरिक काफी मिक्स एंसर से या भी आ रहे हैं लेकिन जातर एंसर सही भी मिल रहे हैं तो जी हाँ जिन्हों ने एंसर दिया है गॉर्डन गूल्ड, that is the correct answer गॉर्डन गूल्ड इस वाइड़ी बट नॉट यूनिवर्सली, मतलब बहुत ज्यादा जाना याते है अपने लेजर के आविस्कार के लिए लेकिन उनिवर्सली नहीं उनिवर्सली काफी पोपलर नहीं है तो 1969 में इन्होंने लेजर का अविस्कार किया था और इनके बाद जो प्रचलीत है ज्यादा नाम उनका है ओ है 3rd R. H. Neman उनको भी माना आता है कि 1960 में उन्होंने लेजर का आविस्कार किया था तो आप ध्यान रखिएगा Gordon Gold is the correct answer यहाँ पे 2400 प्रश्ने एर आपके स्किन पर इसका उतर दिजेगा एक असमान या जीव कैसे पुनरुत्पादन करता है How does a unicellular organism reproduce आपके option है कोशिका प्रश्नन से कोशिका संसलेशन से या इनमें से कोई भी नहीं तो फड़ा फड़ उतर जाए इसका How does a unicellular organism reproduces तो काफी answers यहाँ पे आ रहा है जी हाँ एकदम बहुत ही बढ़िया तो unicellular organism जो होते हैं O cell division के द्वारा पुनर उत्पादन करते हैं तो जिन्हों नहीं यहाँ पे answer दिया है A, उनका उत्तर इकदम सही था जिन्होंने गलत किया था प्रश्षी कर दिजेगा अगले प्रश्न की तरह बढ़ते मारा आज का 25 स्वा प्रश्न एर आपके स्किन पर उत्तर दिजेगा एर्बोरियल एटलिस किसका वे ग्यानिक नाम है आपके options है A, गिलहरी B, गौरिया, स्पैरो या C, लिजर्ड, छिपकली या D, स्पाइडर मंकी तो फड़ा फड़ उत्तर जैसका एर्बोरियल एटलिस्ट किसका साइंटिफिक नाम है स्पैरो, लिजर्ड या स्पाइडर मंकी तो काफी बहुत बढ़िया तो जी हाँ, स्पाइडर मंकी जिन्हों ने उत्तर दिया है उनका उत्तर इदम सही था जिन्हों ने गलत किया था, प्रिश्टी कर लिजेगा अगले प्रशन कितरा बढ़ता है हमारा आज का 26 वा प्रशन A रहा आपके स्क्रीन पर इसका उतर दिजेगा काफी एजी प्रशन है ये और आसा करता हूँ, मैक्सिमम एंसर मुझे सही मिलेगा इससे तो उतर दिजेगा, the chemical formula of ammonia is NH, NH1, NH2 या NH3 फटा फट उतर दिजेगा, चले ये बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, तो जी हाँ, D, NH3 is the right answer, ammonia का रासन निक सुत्र है, NH3 अगले प्रशन के तरह बढ़ता है हमारा आज का 27 वा प्रशन ए रहा आपके स्कीन पर इसका उतर दिजेगा फुले रिन, कार्बन के एलोटोप की खोज किसने की, आपके options है, A, केशेले, B, बक्निस्टर, फुलर, C, फेराडे, या D, हाइजनबर्ग तो आपका यहाँ पर answer में ही छिपा हुआ है, उसका नाम, तो इसका तो गलत होई ना ही नहीं चीए चले, बहुत बढ़िया, तो जैसा कि मैं जानता था कि इसका answer गलत नहीं होगा, तो गलत हुआ भी नहीं तो बहुत बढ़िया, सर, जिन्नों ने उतर दिया है, B, बक्निस्टर, फुलर, दाट इस दा करड़ एंसर, B, इस दा करड़ एंसर अगले प्रश्कित्र बढ़ता मारा आज का 2800 प्रश्ण एर आपके स्कीन पर इसका उतर दिजेगा, नमले खित में से क्या, अना ध्रिकित पहुँच से नेटवर्क की रख्षा के लिए इंटरनेट प्रोटोकॉल औरूद करता है, आपके अप्संस हैं, A, फायरवाल, B, C, रूटर, या D, V, O, I, P, तो फटा-फट उतर जेगा, इसका, which of these perform internet protocol blocking to protect networks from unauthorized access, और बहुत बढ़िया, तो जी हा, फायरवाल is the correct answer, फायरवाल O है, जो अनरिकृत पहुच से नेटवर्क की रख्षा के लिए internet protocol का औरूद करता है, उन्ती स्वा प्रश्न एर आपके स्किन के सामने इसका उतर दिजेगा, किस प्रकार के रोग जनक से जल जनित रोग, शल्मोनेलिसिस होता है, आपके options है, A, अलगत, B, परिजीवी, C, बैक्टिडिया, या D, वायरल, विच ताइफ ऑफ फेतर गून, वाटर बॉर्न दिजीज, सल्मोनोलेसिस, अलगल, पैरसिटिक, बैक्टिरियल या वायरल, तो बहुत बढ़िया, काफी आ रहे हैं आभी एंसर, तो जी हाँ, जिनोंने याँ पर एंसर दिया है, C, वैक्टिरियल, उनका उत्तर इक्दम सही है, जिनोंने गगत किया था, प्रिष्छी कर लिजेगा, अगले प्रशन की तरह बढ़ते हमारा, आज का तीस्वा प्रशन मैं यह रहा आपके स्किन पर आशा करता हूं, इसका भी उत्तर इक्दम सही मिलेगा मुझे, इन में से कौन सी हलन गैस नहीं है, आपके अप्संस है, A, मिथन, B, कार्बन टेट्राक्लोराइड, C, आइडो मिथन, या D, ब्रोमो मिथन, तो फटा फट उत्तर दिजेगा इस है, सर, A, मिथन, उनका उत्तर सही था, जिन्होंने गलत किया था, प्रिस चीक कर लिजेगा, चलिए, अगले प्रश्ट की तरह बढ़ता है, हमारा आज का एक तीसवा प्रश्ण, उससे पहले में अगर फिर से बोलूँगा, जो जो नए जूड़े हैं चनल के साथ, चनल को हिमोगलोबिन की कमी हो जाती है, आपके ऑप्संस है, A, अल्बिनिज्म, B, प्रोपाइरिया, C, आनेमिया, या D, केलोईड डिसॉर्डर, वेलकम सर, जो नए हैं, जरूर सब्सकाइब कर लिजेगा चनल को, और जितने भी आपने मिस्स किये हैं, सारे के सारे PDF हमारे सक्सेस की 98.IN पर दिये हुए हैं, तो आप वहां से डाउनलूड कर लिजेगा, सर, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, जी हा, अनेमिया इस दा करेट एंसर, जिन्हों ने उत्तर दिया है, C, अनेमिया, उनका उतर गदम सही था, जिन्हों ने गलत किया था, प्लिस ठीक कर द अननस को कमोसस किसका वैग्यानिक नाम है, आपके ऑप्संस है, A, कस्टर अपल, B, अननस, B, बास, या D, अनार, तो फड़ा फड़ उतर जेगा, इसका सर, गलत न करिये, पूरा का पूरा एंसर ये वाला दिया हुए है, अगर इसको आप इन सब को गलत करियेगा, तो सर, बहुत गलबड हो जाएगा, तो इसको तो गलत करियेगा हिमत, अनस कोमोसस किसका वैग्यानिक नाम है, आपका अप्संस है, A, कस्टर अपल, B, पैनेपल, C, बंबू, या D, पॉमन ग्रेनेट, तो काफी आ रहा है, यहां भी मिक्स, लेकिन मिक्स आना नहीं चीए था सर, क इस दा साइंटिफिक नेम ऑफ पैनेपल, जिनोंने यहां पर एंसर दिया है, B, उनका उत्तर रिद्धम सही था, जिनोंने गलत किया था, प्रिशी कर लिजेगा, चलिए अगले प्रशन की तरह बढ़ते मारा, आज कहते हैं, तैंटी सवा प्रशन एर आपके स्किन पर उत फटा फट उत्तर दिजेगा इसका भी, कौन सा अंग इंसुलीन पैदा करता है, तो जैसा कि आपको पता है, इंसुलीन का काम क्या है, इंसुलीन का करता है, हमारे सरीर का जो सुगर लेवल होता है, उसको मेंटिन करता है, तो उसको हमारे किस अंग में प्रोडूस उत्पा सब्सक्रादन होता है चलिए अगला प्रश्ण चोहती सवा प्रश्ण एराप किस्विन पर इसका उतर दीजेगा जल्ब प्रदूसर्ण के कारण निम्न में से कौन सा बीमारी नहीं होती है इसका बढ़ियां से पढ़कर असर दीजेगा इधर ध्यान दीजेगा जल्ब प्रदूसर्ण के कारण निम्न में से कौन सा बीमारी नहीं होती है तो ध्यान दीजेगा है जा टाइफाइड अस्त्मा या दस्त तो बहुत ही बढ़ियां और इजी प्रश्ण था यह वाला तो गलत करेंगा इमात आप लोग छीए अस। अस्तमा इज द ग्रैंश को जिनोंने अस्तमा दिया है बहुत प्रश्ण कर लिजर्य गां कि यूज्ट्क यूजर्ण जनोंने अस्तमा वं वही मारी है जो कि को जा सितने के कारण नहीं होती है चलिए अगले प्रश्ण की तरह बढ़ते मारा आज का 3500 प्रश्ण एर आपके स्किन पर इसका उतर दीजेगा हूँ इन्वेंटेड कोका कोला कोका कोला की आविश्कार किस ने किया आपके आपसंस है ए फ्लॉइड पैक्सटन बी लेस पॉल सी जॉन पंटन डी फोरेश्ट पैरी कोका कोला का अविश्कार किस ने किया और बहुत बढ़िया यार काफी मात्रा में एंसर सही आए जी हाँ जॉन टेंबर्टोन इस दा करेड एंसर जॉन पर बेटन ने 1886 में कोका कोला का अविश्कार किया चलिए अगले प्रश्ण की तर बढ़ते मारा आज का छती स्वा प्रश्ण एरा आपके स्कीन पर इसका उतर दिएगा अनुर्दैर्द्य तरंगों का एक उधारन एक माध्यम के रूप में गैस में है क्या निमनिमें से कौन सा ए उसमा तरंगे बी रेडियो तरंगे सी विदुत चुंबक्य तरंगे या दी ध्वनी तरंगे अन एक्जम्पल अफ लॉंगी चुनल वेप्स और बहुत ही बढ़िया यार काफी मात्रा में सही एंसर आरहे हैं यहां तो जी हां साउंड वेप्स जो है उसका उधारन है साउंड वेप्स तो जिन्होंने यहां पे दिया ध्वनी तरंगे उनका उतर रिग्दम सही था जि करता हूं इसका उत्तर भी मुझे सही मिलेगा डाक टीकट का अविसकार किस ने किया आपके आप्शन से ए रूथ हैडलर बी जॉन हरिंटन सी रावलेंड हील और डी फैलिक्स हॉपमेन तो फड़ावड उतर जेगा इसका भी पोस्टेज स्टांप का अविसकार किस ने किया रूथ हैंडलर जॉन हरिंटन रॉलेंड हील या फैलिक्स हॉपमेन और बहुत बढ़िया यार तो मिक्स यहां पर एंसर आ रहे हैं लेकिन कुछ है जो जानते हैं और पढ़ रहे हैं बहुत अच्छे तो जी हां रॉलेंड ह इस दा करेट एंसर 1840 में इन्होंने पहला पोस्टेज स्टांप की सुर्वात की थी 38 प्रशन एरा आपके स्किन पर इसका उतर जीएगा निमनल खित में से कौन सा पदार्थ की चौथी इस्थिती है आपके आपसान से ए प्लाजमा बी स्टीम सी गैस या डी मेटरोईड तो फड़ा फड़ उतर जीएगा इसका विच इस दा फौर्थ स्टेट आप मेटर प्लाजमा स्टीम गैस या मेटरोईड बहुत बढ़िया या बहुत ही बढ़िया तो जी हाँ ए प्लाजमा इस दा करेड़ एंसर और काफी बंदू ने दिया और हंड़िद प्रशन लिख कर दिया इसका एंसर प्लाजमा होगा सर बहुत अच्छे 49 प्लाजमे एर आपके स्कीन पर इसका उतर दीजेगा एक चीर्टी के काटने पर एक व्यक्ति के सरीर में कौन सारा शायन घुल जाता है आपके ऑप्संस हैं A. फॉर्मिक एसिड, B. एस्टिक एसिड, C. टाटरिक एसिड या D. साइट्रिक एसिड तो करいた कर एक उतर एकमीकल घुल जाता हैउ फॉर्मिक एसिडिक थारेटलिक या सै्ट्रिक अब हुआ बहुत बढ़िया जी हां इक दम सही एसिड आया dif फॉर्मीक एसिड जिसे हम लोग मुथा नयमिक भी कहते हैं मेथानेमिक यॉत्टर एसिड तो फ्वार्मिक एसिड argण अगले प्रश्ण के सब बढ़ता है हमारा आज का अंतिम प्रश्ण चालीसवा प्रश्ण एर आपके सामने आशा करता हूं इसका उत्तर तो सही मिलेगा ही निम्र में से कौन सा एक धवा है जो आपके हिर्दय को अधिक धीरे-धीरे काम करवाता है जो उच्रक्त चाप के इल अगर ध्यान से आप इस प्रश्ण के पढ़ ले तो आपका एंसर यहीं पर मिल जाए कौन सी दवा है जो हिर्दय को अधिक धीरे-धीरे काम करवाता है उच्रक्त चाप के इलाज के लिए उप्यों किया जाता है आपके ऑप्संस हैं गर्विनीरोधक आप तो ऐसे यह नही नहीं हो गया बेटा और ओधक गेज़िए से यह गजी बहुत बढ़िया भाली बोकर डाकर अनुदय कर पास तो आशा करता हूं आपने सारे अटेंट किये होंगा अच्छे से तो मुझे एक बार बताइएगा किसने कितना अटेंट की असर क्योंकि एक लासेस कराने का सबसे बड़ा खारण यही है कि मुझे आपको बताना पड़े कि आपको खुद पता चल जाए कि आप कितनी तयारी कर रहे हैं और कितनी अच्छी आपको तयारी चल रहे हैं सर एक्जाम से ठीक पहले तो बताएगा मुझे आपने कितना आटेंब किया बहुत बड़िया सर आपका सही था तो सर 19 कोई बात नहीं सर मारखंडे आप तैयारी करिए बहुत बड़िया होगा तैयारी करिए सर कोशिच करे कि आप कम से कम इसको 30 के ऊपर ले जाएं कोई बात नहीं रामराज, नेक्स टाइम बहुत बढ़िया हो जागा सर, रजत बंसल, सर कितना टेम की आपने, देवासी स्पांडे 36, बहुत यार बढ़िया, ब्रिलियंट आप, 36 ही सही हुआ सर मेरा, विनोध लोडी, सर 36 कम नहीं होता सर, 36 आप अगर अटेम करते हैं, तो आप अपने एक्जाम के लिए करीब करें समझ लिए, 90 परसंट तयार हैं सर, बस 10 परसंट एफट और चाहिए, गगंदीव ठाकूर 40 में 20 एंसवर, चलिए कोई बात नहीं, बेटर लख नेक्स टाइम, अमित 35, सुंदरलाल 32, रंजीत कुमार 38 सर, बहुत बढ़िया सर, चल जाएगा, तो आप वहां से जाकर ले सकते हैं, तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, आशा करता हूँ, आपको क्लास अच्छी लगए होगी, और अगर अच्छी लगी होगी, तो प्लीज लाइक कर दीजेगा, और हो सके तो शेर करिएगा, थाकि उन भाई बंदों के पास गूड़ नाइट, टेक क्यर, जैहिन